Fourth, add the following without writing in columns horizontally. हमें ऐड करना है बिना कॉलम्स में लिखे, हॉरिजॉन्टल फॉर्म में सॉल्व करना है। जब भी हॉरिजॉन्टल फॉर्म बोले हैं तो आपको सिंपल लाइन में लिखना है। ठीक है, two A minus four B plus three C, comma लगा है यहाँ पर, देखिए कॉमा लगा है, minus A plus seven B minus C, तो कॉमा के जगह पर क्या लिखेंगे आप, प्लस, कॉमा यहाँ पर प्लस, बट यहाँ पर क्या लिखा है माइनस ए, तो minus A plus seven B minus C, ऐसे हॉरिजॉन्टल फॉर्म में लिखना है, लाइन में लिखना है। अब देखिए टू ए यहाँ पर क्या है, माइनस का ए था, मैंने अरेंज किया, यहाँ दोनों का वेरिएबल सेम है तुमको अरेंज कर लिया। माइनस फोर बी यहाँ पर क्या है सेवन बी, आपको ऐसे अरेंज करना है, प्लस थ्री सी और यहाँ का माइनस सी, मीन्स यहाँ का ए के वेरिएबल्स को जो सेम सेम उनको साथ में लिख लीजिए और फिर सॉल्व कीजिए। टू ए प्लस का है और ये माइनस का है, तो क्या होगा माइनस और साइन लगेगा बड़े नंबर का, तो ये ए, टू में से वन गया तो वन, हम वन लिखते नहीं है, और ये ए टू बड़ा है उसके साथ प्लस साइन लिखने की ज़रूरत नहीं है। माइनस फोर और सेवन प्लस सेवन, तो क्या होगा एक माइनस का एक प्लस का, तो माइनस और साइन लगेगा बड़े नंबर का, तो हम पहले साइन लगा देते हैं। बड़ा नंबर क्या है सेवन और ये फोर, तो कितना हो गया थ्री। अब देखिए एक प्लस का एक माइनस का है, तो क्या होगा माइनस साइन लगेगा बड़े नंबर का, तो मैंने बड़े नंबर का साइन पहले लगा दिया है। थ्री में से वन गया तो टू, तो ये हमारा आंसर है। इसका B part, four M minus five N plus three P minus three M, comma को हटाकर मैंने लिखा है, कॉमा हटा दीजिए, जो न, वैसे लिखा वैसे के वैसे लिखिए, माइनस टू पी। अरेंज कीजिए, फोर एम पहले लिखा मैंने, यहाँ से बी एम, यहाँ का एन के साथ यहाँ का एन, अब बचा पी, पी के साथ पी, फोर एक प्लस का एक माइनस का, तो क्या होगा प्लस का और एक माइनस हो, तो क्या करेंगे माइनस और साइन लगेगा बड़े नंबर का, वन एम आएगा तो सिंपल एम। देखिए एक माइनस है और एक प्लस है, तो क्या होगा माइनस फाइव में से थ्री गया तो मैं लिख देती हूँ पहले टू एन, और साइन किसका लगेगा बड़े नंबर का, एक माइनस एक प्लस, तो क्या होगा माइनस, पहले हम माइनस कर लेते हैं, थ्री में से टू गया तो वन, वन लिखने की जरूरत नहीं, सिंपल पी, और साइन किसका रहेगा बड़े नंबर का, तो ये हमारा आंसर हो गया। इसका C part, Three A C plus five B square minus A C plus B square, बस कॉमा हटा दीजिए, लिखिए हॉरिजॉन्टल फॉर्म में। अब अरेंज कीजिए, three A C minus A C five B square के साथ बी स्क्वायर, एक प्लस माइनस तो क्या होगा, माइनस थ्री में से टू गया तो थ्री में से वन गया तो टू ए सी, और साइन किसका लेगा, बड़े नंबर का, दोनों प्लस हैं तो फाइव, यहाँ पर कुछ नहीं लिखा तो मानेंगे वन, फाइव प्लस वन कितना होगा, six B square answer. D part, four A minus B minus C plus one plus two A plus four B plus four C minus eight. ठीक है, मैंने पहले लाइन में लिख दिया। अब अरेंज कीजिए, फोर ए टू ए, इसके साथ प्लस था, यहाँ का माइनस बी, यहाँ का प्लस बी, यहाँ का माइनस सी, यहाँ का प्लस फोर सी, यहाँ का plus one minus eight, A A, यहाँ का बी, यहाँ का सी, यहाँ पर नंबर्स बचे थे, कॉन्स्टेंट बचे थे, उन्हें मैंने बाद में लिख दिया। Four plus two six A, एक माइनस एक प्लस है, माइनस कुछ नहीं है तो वन, फोर में से वन किया तो थ्री, और साइन लगेगा बड़े नंबर का, बड़ा कौन नंबर कौन सा था, फोर, एक माइनस एक प्लस माइनस, और साइन लगेगा बड़े नंबर का, फोर में से वन गया तो थ्री। अब देखिए यहाँ पर एक फिर से प्लस और माइनस तो क्या होगा, माइनस एट में से वन गया तो बचेगा सेवन, और साइन लगेगा किसका, बड़े नंबर का, बड़ा नंबर क्या है ये।